Welcome to question answer channel. Class 11th English chapter है बर्थ, स्नैपशॉट बुक से चैप्टर नंबर 7 है बर्थ। आज हम करेंगे इसके mcq, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, Who is the author of this chapter, यानी जो बर्थ चैप्टर है इसके ऑथर कौन है? A J Cronin. Next, Andrew did his medical practice under the assistance of, जो एंड्रयू है जो कि एक नया डॉक्टर है वो अपनी मेडिकल प्रैक्टिस किसके अंडर में कर रहा था? डॉक्टर पेज के अंडर में। Who was waiting for Andrew at midnight, आधी रात को एंड्रयू का इंतजार कौन कर रहा था? Joe Morgan. Where did Joe Morgan live, Joe Morgan कहाँ रहता था? नंबर 12 ब्लेना टेरेस पे। How does the author describe the bedroom of Joe House? Joe House का बेडरूम कैसा था? पुअरली फर्निश्ड, वहां पे अच्छा सा फर्नीचर नहीं पड़ा हुआ था। How has the author describe Mrs Morgan's mother? Mrs Morgan की मम्मी कैसी थी? वाइस भी थी, उनके बाल सफेद भी थे और लगभग वो सेवेंटीज, सेवेंटी के आसपास की होंगी। सो राइट आंसर है all of the above. When Andrew approached, Suzanne was accompanied by her mother and dash. Answer है मिडवाइफ। चिल्ड्रन, मिडवाइफ कौन होता है? वैसे तो आज की डेट में जो डिलीवरी होती है प्रॉपर हॉस्पिटल्स वगैरह में होती है, जहां प्रॉपर स्किल्ड नर्स वगैरह होती हैं, डॉक्टर्स होते हैं। अब पुराने टाइम में घरों में ही बच्चों की डिलीवरी करी जाती थी, तो जो लेडी आती थी बच्चे की डिलीवरी के लिए उसको दाई कहा जाता था हिंदी में, और इंग्लिश में कहा जा कहते हैं उनको midwife. Don't fret mother, I will not run away, why did Andrew say this? डरो मत माँ, मतलब वो जो औरत थी जो 70 ईयर्स की थी उससे कहते हैं डॉक्टर साहब कि आप डरो मत, मैं जाऊंगा नहीं। एंड्रू ने ये वाली बात क्यों कही? To reassure Mrs Morgan's mother, Mrs Morgan की मम्मी को रीअश्योर करने के लिए कि आप बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं यहीं हूँ, चाहे कितना भी टाइम लग जाए। Andrew decided to dash at Joe's house. Andrew decided, Andrew, Andrew doctor जो था, नया डॉक्टर, उसने क्या डिसाइड किया कि चाहे कितनी भी देर हो जाए मैं यहीं पे स्टे करूंगा, जो के घर जाऊंगा नहीं। While waiting at Joe's house, what did Andrew think about? जब वो वेट कर रहा था तो जो के घर पे, तो उसके दिमाग में कौन-कौन सी बातें चल रही थी? फेल्ड मैरिजेस। फेल्ड मैरिजेस मतलब लोग शादियां कर लेते हैं लेकिन बाद में डिवोर्स होते हैं। और वो अपनी गर्लफ्रेंड क्रिस्टीन के बारे में भी सोच रहा था। सो राइट आंसर होगा B and C.
How was the new born child, जो नया बेबी हुआ वो कैसा था? लाइफलेस, मतलब बेबी तो हुआ लेकिन उसको सांस ही नहीं आ रही थी। What dilemma did doctor Andrew confront? अब डिलेमा मतलब क्या परेशानी थी? परेशानी ये आ रही थी whether to attend the child और the mother, कि पहले मैं बच्चे को देखूँ या उसकी मम्मी को देखूँ, मतलब किसको ट्रीट करूँ पहले। In the dilemma he faced what did Andrew do? तो अब ये दिक्कत आ रही थी कि बच्चे का पहले ट्रीटमेंट करूँ या माँ का करूँ, तो फिर उन्होंने माँ को चुना। He checked upon the Suzanne first, जो बच्चे की माँ थी सुजैन, पहले उसको देखा। Where had the midwife place the still born child? Midwife ने जो न्यूली बॉर्न बेबी हुआ था उसको कहाँ रख दिया था? Under the bed. What did Andrew conclude from the whiteness of the child? बच्चा बहुत ज्यादा सफेद पड़ रहा था, इससे एंड्रयू ने क्या कंक्लूजन निकाला? That he suffered from lack of oxygen, बच्चे के अंदर ऑक्सीजन की कमी है। What did Andrew remember about Samaritan के बारे में उसको क्या याद आया? अ ट्रीटमेंट ही विटनेस्ड, उसने एक खुद का एक, उसने एक ट्रीटमेंट होते हुए खुद देखा था। What all things did Andrew use in the treatment? उसने cold, hot and cold water का यूज किया, बेसिन टॉवल का यूज किया और एक ब्लैंकेट का। सो राइट आंसर है all of the above. How did Andrew try to save the still born? जो बेबी पैदा हुआ था उसको बचाने के लिए उसने कैसे, क्या कोशिश करी? Using a special method of respiration का एक अलग सी मेथड यूज किया नया। After trying for 15 minutes Andrew felt, अब बच्चे को सांस नहीं आ रही थी, 15 मिनट हो गई थी, तो वो भी थोड़ी देर के लिए होपलेस हो गया था। What did Andrew remember in the middle of the ongoing treatment? जब ट्रीटमेंट चल रहा था उसके बीच में उनको क्या याद आया? Morgan family is longing for a child, क्योंकि मॉर्गन जो कपल था उनका 20 साल से वो ट्राई कर रहे थे लेकिन बच्चा नहीं हुआ था। गाइज अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं 3 तक काउंट करूँगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। 1 2 3। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you guys. Why did the child become slippery in the Andrew's hand? बच्चा जो है एंड्रू के हैंड में थोड़ा स्लिपरी क्यों हो रहा था? Because of constant juggling between water, क्योंकि बार-बार उसको पानी में डुबाया जा रहा था इस वजह से। How long did it take for Andrew's effort to yield result? Finally कितनी देर बाद एंड्रू के जो एफर्ट थे उससे रिजल्ट आया? हाफ एन आवर, लगभग आधे घंटे बाद। What does the author refer to as a miracle? Author किस बात को मिरेकल कहते हैं? कि वो जो स्टिल बॉर्न बेबी था उसमें सांस आ गई थी, लाइफ आ गई थी। मॉर्गन फैमिली क्या, सॉरी राइट आंसर यही है कि जो बच्चा क्या नाम है सांस नहीं ले पा रहा था या मरा हुआ सा था उसमें सांस आ गई।
But her hands were wet, hands were together, her lips move without sign. Who is her? यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं? मिसेस मॉर्गन की मम्मी की बात हो रही है। Why did Andrew get oblivious to all the work he had done in Blenheim? Because क्योंकि उसने उस रात को कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी किया था। भाई देखो अभी नया नया डॉक्टर है, ठीक से डॉक्टर बना भी नहीं है, और एक ऐसी डिलीवरी आ गई वो भी रात में, जहाँ पे किसी की कोई मदद नहीं मिली, और बच्चा भी जो पैदा हुआ उसको सांस नहीं आ रहा था, लेकिन फाइनली सब कुछ अच्छा हो गया। तो उसके लिए तो ये एक बहुत बड़ी बात थी। During the whole incident Joe did not enter the house, why? पूरा का पूरा टाइम ये जब चलता रहा तो जो घर के अंदर नहीं आया क्योंकि वो बहुत ज्यादा एंक्शियस फील कर रहा था। After how many years were Joe and Suzanne blessed with a child? 20 साल बाद उनके घर में बच्चे की किलकारी गूंजी थी। अब ये पूछ रहा है चैप्टर का नाम बर्थ क्यों रखा गया है? Because it is about birth of a child, क्योंकि एक बच्चे का जन्म हुआ है उसी के बारे में है chapter. Birth of Suzanne child was turning point in doctor Andrew life, do you agree? ये कह रहा है कि सुजैन के जो बच्चा पैदा हुआ वो डॉक्टर एंड्रू की जिंदगी का एक तरह से टर्निंग पॉइंट था। बिल्कुल था यार। What can you say about doctor Andrew after reading Birth? Doctor Andrew के बारे में आप क्या कहोगे? He fulfilled his obligation well as a doctor. उन्होंने एज अ डॉक्टर अपनी जिम्मेदारी बिल्कुल अच्छी तरह से निभाई। In entire process Joe was, पूरी की पूरी प्रोसेस में जो कौन है, जो उस बच्चे का पिता है जिसकी वाइफ की डिलीवरी होने वाली है, वो बहुत ज्यादा डिस्ट्रेस था, एंक्शियस था। From where the extracts of the story Birth, Birth ये चैप्टर है कहाँ से लिया गया है? The Citadel से। What was Joe doing when Andrew arrived at his house? Joe क्या कर रहा था जब एंड्रू अपने घर पहुँचा? वो इधर से उधर डेस्परेशन में वॉक कर रहा था क्योंकि वो डॉक्टर साहब का इंतजार कर रहा था। How did Andrew feel after his successful delivery? Successful delivery के बाद एंड्रू भी खुश था, एक्साइटेड भी था और उसको लगा ये तो मिरेकल यानी चमत्कार है भगवान का। सो राइट आंसर है all of the above. At what time did Andrew start his work in the labour room? Labour room में उसने अपना काम कितने बजे स्टार्ट किया? साढ़े तीन बजे। Who was Christine? Christine कौन थी? डॉक्टर एंड्रू की गर्लफ्रेंड थी। Which life saving method brings back the child to of the newborn? कौन सा मेथड उन्होंने यूज किया था? उन्होंने यूज किया था, अ, रबिंग विद टॉवल, उसको बार बार रब कर रहे थे टॉवल से। How was the condition of the room post delivery होने के बाद रूम की क्या हालत थी? पूरा रूम मैस्ड हो गया था, इधर उधर फैला हुआ था।
Whom did Andrew inject? Doctor Andrew ने किसको इंजेक्शन लगाया था? सुजैन मॉर्गन, जिसकी डिलीवरी होने वाली थी, जो मां बनने वाली थी। Whose life did Andrew try to save first? सबसे पहले उन्होंने मदर की लाइफ बचाने की कोशिश करी। What was wrong with the newborn child? Newborn child जो है उसको सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, वो सांस नहीं ले पा रहा था। गाइज इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूँगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। Andrew decided to dash at Joe's house. Andrew ने क्या डिसाइड किया कि वो वहाँ सोता रहेगा, वो वहाँ पढ़ाई करेगा, या वो वहाँ स्टे करेगा जब तक डिलीवरी नहीं हो जाती, या वो खाना खाएगा। तो जो भी आपका आंसर है उसको कमेंट में लिख देना या ए बी सी डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.